इस बार मैं प्रिपेर होके आया हूँ आजा हाँ गाइज लिटरेली आएम नेवर सीन दिस टाइप अफ मूवी इन इंडियन सिनिमा गाइज नागा सुन सर ने क्या बना दिया है मुझा अभी भी यकिन नई हो रहा है कि ये एक इंडियन मूवी है जो VFX और CGI देखनों को मिल रहा है वो एज टू एज होलिवुड मूवी को टकर दे रहा है लिख के ले लो लिटरेली ये मूवी एक नाई स्टेंडर सेट करेगी इंडियन सिनिमा में ट्रेलर में काफी कुछ देखनों को मिला लेकिन ट्रेलर को इस तरह से एडिट किया गया है कि कुछ स्पोल ही नहीं होता इवन इस से इस मूवी का हाइप और भी बढ़ जाती है मैंने ट्रेलर को कई बार देखा 4K में जिसमें मैं काफी कुछ नोटिस किया जो कि आपने mostly मिस कर दिये होंगे सो कोई भी डिटेल मिस नहीं करना चाते हो तो इस वीडियो को लास तक जड़ो देखना सो अब टाइम को वेश ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो ट्रेलर में सबसे पहले हम असो धामा का वही पुराने सोर्स देखने को मिलते हैं जो हम लोग ने असो धामा के इंट्रोडेक्शन वीडियो में देखा था फिर उसके बाद हमें वीजनती नेटवर का जो लोग है वो देखने को मिलता है वेसे इंटरेस्टिंग और नोटिस करने वाली बात ये है कि ये जितनी बार भी हम लोगों ने इनके पुराने लोगों को देखा है वो असल में ब्लेक और वैट में होते हैं जिन पर कोई कलर नहीं होता है लेकिन इस बार हमें जो लोगों देखने को मिला है वो कलर लोगों देखने को मिला है आगे असोध हमा सुमती से कहते हैं कहते हैं कि भगवान के अंदर पुरे सिष्टी होती है और आपके अंदर तो भगवान है और आगी जाके हमें ये source देखने को मिलता है कि असो धामे ने finally सुमती को संभाला में लेके आ चुके हैं राइडर से बचाके जैसे तेसे और यहाँ पर हमें संभाला की world building देखने को मिलती है जो कि मुझे personally देखने में कमाल की लगती है अगर तुम इस फ्रेम पर ध्यान दोगे तो तुमें काफी कुछ देखने को मिलेगा जैसे पहारों को उपर ये जो घर बना गये है फिर साथ में यहाँ पर एक temple भी देखने को मिलता है और अगर तुम इस फ्रेम पर notice करोगे यानि कि इस section पर ध्यान दोगे तो तुमें मोती जैसे color करती है देखने को मिलेगी pillar पर जूम करके और देखते हो तो पता नहीं चलता है कि यह किसकी color करती है लेकिन pillar पर जो detailing दी गई है वो अच्छी है फिर उसके बाद हमें दुबारा कुछ पुड़ाने source देखने को मिलते हैं वो भी अलग-अलग यानि same same but different angle से जहां same story चल रही है कि किस तरह से और किस प्रकास से असो धामा और भेरवा के लड़ाई हो रही है यहां पर हमें देखनों को मिलता है यहां पर मैंने कुछ चीजे नोटिस करी सबसे पहले तो असो धामा को कोई बहुत जोर से दूर तक पूस कर रहा है और वो जाके सीधा हाथी से टकड़ाता है अब मुझे नहीं पता कि यह हाथी वाला रेफरेंस हुआ है या नहीं लेकिन असो धामा और हाथी के कहानी काफी इंटरेस्टिंग है बिकुस महाभारत में स्रीकिस ने ये बात बहुत अच्छी तरीके से जानते थी कि वो दोड़नाचारी असो धामा के पीता जी को इतनी आचानी से हारा ने सकते तो इसी वैस से उनने असो धामा नाम के एक हाथी को मरवा दिया और जैसे ही दोड़नाचारी को युदुष्टि के मुँझ से आधी कहानी पते चली उनने पूरी तरह से हाथ्यार डाल दिये और फिर उनको भी हाराना बहुत असान हो गया वैसे मुझे नहीं पता है कि ये वाली रिफरेंस सही हो गई या नहीं बट इस वाले सोट को अगर ध्यान से नोटिस करते हो तो यहाँ पर असो धामा पर अटेक करने वाला कौन है ये भी आपको किलिर समझ में आ जाएगा इन्होंने सफ़ेज रंग के कपड़े पहने हु है एंड में भी यहाँ पांडो में से कोई हो सकता है आगे हमें एक ओसम सोट देखने को मिलता है जिससे में बहुत ज्यादा इंप्रेस हुआ और वो सोट है कमर हसन का एक है सुप्रीम यासकिन का अगर तुम इन फ्रेम्स पे ध्यान दोगे तो तुम्हें बेसिकली दिखे और पुडाने ट्रेलर में कमल हसन डिफ्रेंट है इस डेलर में हमें बैड़ेस लूक देखने को मिलता है कमल हसन का outtaashan के ऐस सुप्रीम यासकिन जो कि पूराने वागले क्या धे को एक यहां काम किया है हम दोनों सोंट को एक साथ देखते हैं तो सुप्रीम मिया इने काफी तो यह वाले बेसिकली इसके बाद के अगेंटी सोर्स होंगे फिर अगें हमें कलकी के फर्ष ग्लिंस वाले कुछ अगेंट सोर्स देखने को मिलते हैं और उसमें भी हमें यह भी देखने को मिलता है कि मरेम सरुवात से इस उमती को बजाते आ रही है most probably इनका कोई रिस्ता होगा इनके साथ वेल अब ये वाला सोट काफी ज़्यादा इंटेस्टिंग है और वो इसलिए क्योंकि ये बेसे के लिए उत्रा है अभी मन्यू की वाइफ और अर्जुन की बहु जिनके गर्ब में असो धामने बरमास छोड़ा था और हमें के लिए यहाँ पर देखने को मिलता है जो कि मैंने आग भी बात करी अब इन सबको इतना बार दिखाने का मतलब ये है कि हमें महाभारत में काफी सारे सिंस यहाँ पर देखने को मिलेंगे मैं भी किसी का यहाँ केमियो देखने को मिलने वाला है जो कि मैं इसके लिए काफी ज़्यादा excited हूँ फिर उसके बाद हमें कई सारे war के sequence और source देखने को मिलते हैं लेकिन उसके बाद हमें वो sequence देखने को मिलता है जो कि इस glimpse से चला आ रहा है और वो है ये ओला जिसमें जो ladies है यानि जो women से उनको in pregnant किया जाता है ताकि यह पता किया जा सके कि supreme yaskin है उसकी जो consciousness है वो किस बचे का अंदर अच्छे से transfer हो सकती है और उसका हमें clear version यहाँ पर हमें देखने को मिलता है जिसके अगर तुम gleams के साथ compare करेगो तो इसमें काफी ज़्यादा काम किया गया है काफी ज़्यादा refine किया गया है आगे सोट में हमें fighting और battle के कई सारे sequence देखने को मिलते हैं और यह भी काफी ज़्यादा well refine किये गए हैं अपने पुराने गिम्स और introduction वीडियो से फिर आगे हमें सेम सोट देखने को मिलते हैं असो धामा और भेरवा के लड़ाई के जिसमें clear दिखता है कि भेरवा completely dominant कर रहा है असो धामा पर वेर यहां भेरवा पूरी त्यारी करके आया है पूरी तरह से prepare हो की आया है और वो कहता भी है इस बार मैं prepare होके आया हूँ आजा और भूजी का एक advanced look भी देखने को मिलता है जिसमें वो clearly fight कर रहा है असो धामा से और असो धमा उस attack को रोकने के कोसिज भी करता है जो कि आप भूजी को as robot का हाथ को देख सकती हो जो कि दोनों में same है वेसे यह sort unexpected था क्योंकि trailer के end में आया था So overall कहूं तो यह trailer काफी अच्छा था इंडिया सिनेमा में कुछ नाया और एक नया standard set करने जा रहा है यह movie हुआ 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 है